सोशल मीडिया पर इस समय उबर कैप का एक फोटो वाइरल हो रहा है फोटो में साफ तोर पर देखा जा सकता है कि उबर कैप के ड्राइवर ने अपनी बगल वाली सीट के पीछे एक नोट चिपकाया हुआ है दरसल नोट पर ड्राइवर ने ये लिखा है कि मुझे भईया या फिर अंकल बिलकुल ना कहे इस तस्वीर को एक ट्विटर यूजर सोहीनी ने शेयर किया है और अब ड्राइवर का सेंस ओफ हुमर इंटरनेट पर खूब ज्यादा वाइरल हो रहा है और लोग का दिल जीत रहा है हलाकि इसको लेकर अब उबर इंडिया का भी रियाक्शन सामने आ गया है दरसल जहां कुछ सोशल मीडिया यूजर्स ने ड्राइवर के जिनियस आइडिया के लिए उसकी सराहना की है वही कुछ लोग इस बात को लेकर असमंजस में थे कि ड्राइवर को फिर कैसी संबोधित किया जाए जिसके बाद एक यूजर्स ने लिखा कि मैं हर एक ड्राइवर को ड्राइवर साहब कहता हूँ क्योंकि मैंने जब एक ड्राइवर से ये कहा था तो वो बहुत खुश था उन्हें 20 वर्षों में किसी ने भी साहब नहीं कहा था वहीं एक अन्य यूजर्स ने लिखा कि मैं हमेशा लोगों को बॉस कहता हूँ कुछ यूजर ने ये भी लिखा कि ड्राइवर को क्या कहा जाए बॉस या फिर कुछ और तस्वीर शेर करने वाले सोनी ने जवाब में लिखा कि मुंबई में बहुत सारे बुजुर्ग कैब ड्राइवर हैं जिने नाम से पुकारना बहुत अजीब सा लगता है हाला कि वाइरल ट्वीट का जवाब देते हुए उबर ने लिखा कि जब आपके ड्राइवर को सम्बोधित करने के बारे में संदे हो तो आप अब देखे ये पहली बार नहीं है जब उबर सुर्खियों में आई है जुलाई में रिया कासलीवाल नाम की एक महिला ने अपने कैब ड्राइवर के साथ अपनी बाचित का स्क्रीन शॉट शेर किया था उसने कहा कि जब दिल्ली में भारी बारिश हो रही थी तो उसने ड्राइवर को ये बताने के लिए उबर एप के मैसेज फीचर का इस्तिमाल करते हुए बताया कि उससे कहा उतारना है फिलहाल के लिए इतना ही तमाम ऐसी खबरों से जुड़े रहने के लिए आप इंडिया टीवी के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें साथ ही आप हमें फेस्बूक, इंस्ट्रोग्राम और ट्विटर पर भी ज़रूर फॉलो करें